Dear students, the next topic is some famous viruses of all time. अब हम लोग देखने वाले हैं कि कौन-कौन से फेमस वायरसेस हैं जो आपके सिस्टम को डैमेज करते हैं ना, जो बहुत पहले से भी डिस्कवर किए गए हैं। जैसे आई लव यू एक वायरस है which is caused damage about the ten billions, है ना, मिलियन भी नहीं, बिलियन में जो सिस्टम है उसको डैमेज किया है, ठीक। I love you virus first. Second है code red which was discovered in 2001। Code red नाम का एक वायरस है जिसकी डिस्कवरी हुई थी 2001 में। Now Melissa named after the exotic dancer of Florida was created by David L Smith in 1999। आपको पता है कुछ वायरसेस जो हैं प्रोग्रामर्स के द्वारा बनाया भी जाता है, ठीक। तो उसमें से एक है मेलिसा। मेलिसा नामक जो वायरस है उसको स्मिथ एल स्मिथ हैं, David L Smith, he is actually a programmer, उन्होंने 1999 में बनाया था, ठीक। ये आपको वायरस कैसे है, वायरस कैसे आता है उसका नाम भी दिया है, नेम, टाइप क्या है एंड uh, क्या मतलब uh, किस टाइप का वायरस है वो उसके बारे में दिया है, ठीक। तो ये तीन फेमस वायरस हैं आपके बुक के। नेक्स्ट टॉपिक है आपका वॉर्म। वॉर्म के बारे में आप सुने होंगे, वॉर्म, ट्रोजन हॉर्स, है ना। ये तो आप मतलब ये फेमस वायरसेस हैं जिसके बारे में आप जानते हैं। तो let's worm. Worm is a program which can replicate itself. वो खुद से क्या होता है, रिप्लिकेट होता है, खुद की डुप्लीकेट बनाता है। वॉर्म एक वायरस का टाइप है। It makes copies of itself, yes. It does not require a host to carry it. It capable of travelling across the network. ये जो वॉर्म नाम का वायरस है ना, इसको ट्रैवल करने के लिए किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, पेन ड्राइव वेन ड्राइव से इंजेक्ट करके हम एक जगह से दूसरी जगह वायरस ले जा सकते हैं, सीडी में हो, पेन ड्राइव में हो, या इंटरनेट से कुछ चीज़ अगर हम एक्सेस करें तब। पर ये वॉर्म नाम का वायरस को उन सब की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये इन नेटवर्क से ही क्या हो जाते हैं, स्प्रेड हो जाते हैं। आप बोलोगे मैडम नेटवर्क मतलब कैसे, तो आपका जो इंटरनेट है, इंटरनेट तो लार्जेस्ट नेटवर्क है ना भाई, तो वॉर्म जो है वो इंटरनेट से आ सकता है, ठीक। वॉर्म नाम का वायरस क्या होगा, खुद की कॉपी बनाते जाता है। देखो ना कैसे दिखाया है, इतना मतलब आ, क्या बोलना चाहिए, ब्यूटीफुली पिक्चर्ड, क्या मतलब पिक्चराइजेशन किया है यहाँ पे, ताकि बच्चों को और अच्छे से समझ आए, है ना। ये वॉर्म नाम का वायरस है जो सिस्टम को खा रहा है, समझो। खाने का मतलब होता है कि डैमेज कर रहा है, है ना। ये देखो डैमेज किया, तो ये सब आपको समझाने के लिए किया है ना। अब देखिए damage caused by a worm. Worm क्या करते हैं, The worm consumes too much memory, ये बहुत ज़्यादा मेमोरी को कंज्यूम करते हैं और network bandwidth by replicating itself causing the server and personal computer to slow down और stop responding and finally crash. क्या करता है ये पूरे स्पेस को खा जाता है, ठीक। स्पेस खाया, नेट का या सिस्टम स्लो हुआ, सिस्टम स्लो हुआ, फिर उसके बाद हैंग होना स्टार्ट होता है, हैंग होना स्टार्ट होता है, पूरे सिस्टम को क्रैश कर देता है। उसके बाद आपका सिस्टम चालू ही नहीं होगा, ठीक। आ रहा है समझ में? तो इतना मतलब आ, क्या बोलना चाहिए, हार्मफुल है, इतना ज़्यादा भयानक है ये, आपके सिस्टम को चालू ही होने नहीं देगा, बूटिंग बूटिंग मतलब होने ही नहीं देता है ये वॉर्म, ठीक। Now they can also act as a carrier of virus and trojan. तो वॉर्म अगर आपके सिस्टम में आया तो पॉसिबिलिटीज़ बन जाती है कि जो दूसरे वायरसेस हैं, है ना, वो भी आ जाए। वॉर्म आने के बाद आपका वायरस भी आ सकता है, ट्रोजन्स भी आ सकते हैं। Example of worm would be to send copies of itself to everyone who is in your email address book. तो अगर आप वॉर्म आपके सिस्टम में आ गया, तो अगर आप किसी दूसरे के सिस्टम में वॉर्म आया है मान लो कि, और वो आपको मेल कर रहा है या ईमेल कर रहा है, तो वो ईमेल अटैचमेंट के साथ में भी वो वायरस हमारे तक आ सकता है। आ रही बात समझ में? तो ऐसे जो है वायरस क्या होता है, फैलते चले जाता है, ठीक। यहाँ पे लिखा है N I M D A ऐसा करके कुछ है, ये देखिए डॉट ई एक्स सी फाइल में वायरस आएगा, ईमेल में वायरस आ सकता है, डब्ल्यू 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 से वायरस आ सकता है, लैन मैन वैन से वायरस आ सकता है, और ये वायरस देखो फिर फैलते जा रहे हैं, ठीक है। सम वेल नोन वायरस, अब हम वॉर्म की बात करें तो कुछ नोन वॉर्म हैं को हम लोग जानते हैं। इसका नाम है निमडा, दूसरा है स्लैमस, ये दोनों वॉर्म के टाइप हैं, ठीक। आपको पता है ना वॉर्म अलग है, वायरस अलग है, ट्रोजन्स अलग है। हालांकि ये सभी वायरस ही हैं, है ना, हम लोग डायरेक्टली वायरस बोल सकते हैं, पर ये थोड़ा थोड़ा इस सब में डिफरेंस रहता है। अब वायरस में वॉर्म में पहला है निमडा। निमडा क्या है, 2001 में आया था, ठीक। वॉज मास मेलिंग वॉर्म, ये मेल के थ्रू ही आता है generally. And the name of virus came from the reversed spelling of admin. अरे वाह, देखो एडमिन का जस्ट उल्टा है निमडा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, है ना। एडमिन के उल्टा, एडमिन कौन होता है बेटा, जिसके पास एक्सेस होता है, जिसके पास अथॉरिटी होती है, जिसके पास पावर होता है किसी भी चीज़ को एक्सेस करने की, है ना, या किसी सिस्टम को, या जिसका जो ओनर होता है उसको एडमिन बोल सकते हैं, है ना। तो जो ओनर के अपोजिट काम करे, बिना इसको बताए या क्या बोलना चाहिए, बिना इसको इन्फॉर्म किए, दैट इज़ निमडा, है ना। It is the opposite of spelling of admin. एक आपको एक बार में याद हो जाएगा। और ये किसके टाइप है, वॉर्म के टाइप है। Slammer, the fast moving worm managed by temporary bring down the internet in two thousand January two thousand three. तो जो स्लैमर नाम का जो वायरस है वो जनरली आपके इंटरनेट से आता है। मैं बार बार बोलती हूँ, अगर आप फ़ोन वगैरह चलाते भी हो ना तो नेट को हमेशा मत चालू रखा करो, है ना? या नेट को ज़्यादा एक्सेस करना सही नहीं है। नेट से तो बहुत ज़्यादा वायरस आता है, आपको पता है? आधा से ज़्यादा वायरस तो नेट से ही आता है। इसलिए आप ना नेट का यूज़ ज़्यादा मत किया करें। जितना ज़रूरत है उतना करो, ठीक है? और अगर आप कर भी रहे हो तो आपके फ़ोन में, आपके डिजिटल डिवाइस में एंटीवायरस सॉफ्टवेयर वगैरह रखो, तभी बचेगा, नहीं तो फिर जयराम जी की है। है ना? सिस्टम ख़राब हो जाएगा, फ़ोन ख़राब हो सकता है, ठीक? नेक्स्ट वायरस है आपका ट्रोजन हॉर्स। ट्रोजन हॉर्स का डायग्राम दिया है, देखो कैसे दिया है ट्रोजन हॉर्स, ठीक? ये कैसे काम करते हैं, समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? तो ये सभी चीज़ें मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी ट्रोजन हॉर्स के बारे में। वॉर्म का बारे में पढ़ो, वॉर्म के डायग्राम्स को अच्छे से देखो, वॉर्म के टाइप्स को पढ़ो, और आगे के जो पेज हैं, page number one zero eight, one zero nine, इन सभी को आप पढ़ के रखिए, फिर मैं आगे के टॉपिक में एक्सप्लेन करूँगी। ठीक है बेटा, ओके, बाय।